नए साल के आगमन के साथ ही पूरे राजस्थान में कड़ाके की सर्दी पड़ने लगी है। इससे लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। लेकिन इस भीषण सर्दी और शीतलहर से प्रदेश के किसान काफी खुश हैं। किसानों का कहना है कि ठंड मौसम की वजह से रबी फसलों की अच्छी पैदावार होगी। वहीं commodity व्यापारियों का भी कहना है कि कड़ाके की ठंड के कारण रबी फसलों का उत्पादन बढ़ेगा। इससे किसानों की इनकम में भी बढ़ोतरी होगी। मिली जानकारी के मुताबिक प्रदेश के किसानों का कहना है कि अगर ठंड के साथ साथ आने वाले हफ्ते में एक या दो बार बारिश हो जाती तो यह रबी फसलों के लिए अमृत से कम नहीं होगी, क्योंकि बारिश होने से फसल उत्पादन बढ़ाने में मदद मिलती है। वहीं जयपुर के व्यापारियों का कहना है कि प्रदेश में कड़ाके की ठंड और शीतलहर के कारण गेहूं और जौ के उत्पादन में थोड़ा सुधार होने की उम्मीद है। उनका मानना है कि कड़ाके की ठंड के दौरान ओस अधिक पड़ती है, जिससे जमीन में नमी बढ़ जाती है। ऐसे में फसलों को अतिरिक्त पानी मिलता है, जिससे गेहूं और जौ के दानों को पुष्ट होने में मदद मिलती है। जयपुर के सरसों व्यापारियों की माने तो ठंड से सरसों की फसल को फायदा होगा। उन्होंने कहा कि उत्पादन तीन से चार फीसदी बढ़ने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि अगर अगले 10 से 12 दिनों तक ऐसी ही ठंड जारी रही और बारिश हुई तो राज्य में सरसों का उत्पादन अच्छा हो सकता है। ऐसे भी राजस्थान सरसों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। वहीं चना व्यापारियों ने बताया कि ठंड से चना, गेहूं, जौ, सरसों और जीरा को फायदा होना चाहिए। हालांकि इस बार मानसूनी बारिश की कमी के कारण फसलों की बुआई थोड़ी कम हुई। Bureau report, Market Times TV.